Hello Everyone, Welcome to Study Times Tribonometry की ये second class है आए इसमें समझते हैं सबसे पहले हमें कुछ formula हैं उनको समझने होंगे हम बारी बारी से formula समझेंगे और उसके base पर कुछ question करेंगे जिससे आपको formula भी आसानी से याद हो जाएंगे ठीक है? जैसे देखिए sin a plus b इसका formula होता sin a cos b plus cos a sin b उसे तरीके से अगर यहाँ minus हो जाए तो कुछ नहीं करना है बस बीच में minus लगा देना तो ये तो sin के formula होंगे cos a plus b इसका formula होता cos a cos b minus sin a sin b अगर यहाँ plus है तो बीच में minus आजाता है उसी तरीके से a minus b हो तो यह सब कुछ same रहने वाले हैं और बीच में आजाता है plus यहाँ पर आपको याद रहना plus हो तो minus होगा minus होगा तो plus यह cos के case में होता है लेकिन sin के case में plus है तो बीच में plus ही आने वाला है तो यह sign और pause के formula होगा है अब हम बात करते है tan k tan a plus b यह होता है tan a plus tan b one minus tan a tan b यह आपका tan a plus b का formula हुआ now tan a minus b की बात करें a minus b में ऊपर आजाता है minus बस उपर में आप लिखेंगे minus और नीचे में आपका plus आ जाता है one plus tan a tan b ठीक है तो यह tan a plus b का formula है जिसमें उपर plus और नीचे minus होता है और a minus b के case में उपर minus नीचे plus होता है बात करते हैं एक और formula इसमें cot cot a plus b इसका हो जाता है cot a cot b minus one cot a plus cot b अगर cot a minus b हो तो यहाँ आपका plus होगा नीचे में minus होगा बस इतना आपको ध्यान रखना है ठीक है आइए question चलते है पहले simple simple पहले इसको याद करने का तरीका आप question के through ही समझ लेंगे ठीक है जैसे देखते है sign 75 degree suppose हमारे पास find out करना 75 की value 75 की कोई particular value नहीं होती है हमने table देख रखा है 60, 90, 45, 30 इन सब की value होती है तो हम इस 75 को 30 और 45 के टॉम में दो हिस्तों में तोड़ देते है यह आपका sign 30 प्लस 45 हमने इसको break कर दिया ऐसा इसलिए किया क्योंकि हमें 30 और 45 की value पता है अब हम इसे formula लगा देते है sign a प्लस b वाला तो पहले sign a cos b फिर cos a side b लिखेंगे sign 30 cos 45 plus cos 30 sin 45 यहाँ पर sign 30 half cos 45 1 upon root 2 यह root 3 upon 2 यह 1 upon root 2 यहाँ से जब solve करेंगे 1 upon 2 root 2 root 3 upon 2 root 2 तो यह हो जाता 1 plus root 3 upon 2 root 2 आप इसे rationalize कर लेंगे नीचे वाले term को और answer आ जागए या फिर इतना भी आप रख सकते है next question एक देख लेते हैं जैसे की 10 15 degree है हमें इसकी value निकाल ली है table में 15 की कोई value है नहीं लेकिन हाँ हम इसे 2 हिस्सों में तोड़ देते 10 45 minus 30 इस तरीके से हमने इसे प्रेक कर दिया 10 A minus B वाले फॉर्मिले को यहाँ पर apply करते है 10 A minus 10 B 1 plus 10 A plus 10 B 10 A minus 10 B 1 plus 10 A 10 B 10 45 1 होता है 10 30 की value 1 upon root 3 होती है 1 plus 1 into 1 upon root 3 तो यहाँ से solve करने के बाद root 3 minus 1 root 3 plus 1 यह आप rationalize करके भी answer निकाल सकते है इतना भी छोड़ सकते है तो इन फॉर्मिले का आप देख रहे हैं कहाँ application होता है तो इसे याद करने में आपको आसानी होगी एक question देख लेते हैं जैसे question हमें given है sin cos pi by 4 minus x cos pi by 4 minus y minus देखते हैं question क्या है cos pi by 4 minus x into cos pi by 4 minus y minus sin pi by 4 minus x into sin pi by 4 minus y first of all ये जो value है pi by 4 minus x इसको आप a let कर लेते हैं और इस वाले को b ये a है अब ये formula आप देख रहे है cos a cos b minus sin a sin b ये हो जाता है cos a plus b का formula ठीक है यहाँ से आप a की जगे पर value पुट करते pi by 4 minus x और b की जगे पर भी value पुट कर देते है pi by 4 और pi by 4 मिलके pi by 2 हो जाता है minus x plus y ठीक है हमें इसकी value पता करने थी देखिए cos 90 minus theta क्या होता है sin theta होता है ये 90 हो गया और ये इसके लिए theta angle हो जाता है तो आप इसे लिख सकते है sin x plus y और ये ही इसकी value होगी ठीक है sin x plus y ठीक है तो ऐसे questions है जिनको आप direct apply कर सकते है formula को direct apply कर सकते है ठीक है now हम बात करेंगे अब अगले formula की कुछ formula और है उनको देखते है मुल्टिपल एंगल जैसे double angle की बात करें sin 2 theta ये double angle है theta का double है तो इसे आप 2 sin theta into cos theta लिख सकते है sin 2 theta का ये formula होता है एक और formula होता है tan के टों में 2 tan theta 1 plus tan square theta ये भी एक formula होता है cos 2 theta का formula क्या है 2 cos square theta minus 1 या फिर 1 minus 2 sin square theta या फिर cos square theta minus sin square theta या फिर 1 minus tan square theta 1 plus tan square theta ये सारे cos के इस formula है cos के double angle के formula है बात करते है tan के double angle को tan 2 theta तो इसका formula हो जाता है 2 tan theta 1 minus tan square theta तो ये double angle है tan का जिसमें minus आ रहा है sin के double angle में नीचे plus आता है तो ये आपके double angle के कुछ formula हो गया इन पर हम question देखेंगे हम बात करते हैं अब triple angle की जैसे कि यहाँ पर लिख देता हूँ sin 3 theta ये triple angle है 3 sin theta minus 4 sin q theta फिर cos के triple angle की बात करें 4 cos q theta minus 3 cos theta वैसे tan के triple angle की बात करें 3 tan theta minus tan q theta upon 1 minus 3 tan square theta ये आपके triple angle की value आ गए हम इस पर question देखते हैं और ये formula आपको याद हो जाएंगे उस तरीके से एक आधे question देख लेते हैं देखे हमारे पास एक question है first question है cos 4x is equal to show करना हमे 1 minus 8 sin square x cos square x first of all देखें ये fourth angle है और इसको हमें single angle में convert करना है अगर ये 4x है तो आप इसे 2 into 2x लिख दे अब ये double angle में convert हो चुका है ये 2 theta हमारे पास एक तरीके से theta है 2x की value theta है और उसके साथ आप देख रहे है cos 2 theta cos 2 into 2x है तो इसका जो formula होता है 2 formula होता है 3-4 formula होता है वैसे इस formula को हम apply करते है इस formula को क्यों apply करते है क्योंकि हमारे पास RHS में sin भी है और cos भी है तो इसका application यहाँ पर सही होगा ठीक है cos 2 theta का जो formula होता है 1-2 sin square theta होता है यहाँ पर देखिए 1-2 sin square theta की जग़ा पर क्या है यहाँ पर 2x है ठीक है मैं इसे मिटा दे रहा हूँ इसे समझने के लिए मैंने बताया था 2 sin 2x के whole square को हम यहाँ पर रख दे रहे है sin 2x की जो value होती है वो 2 sin x into cos x होती है यह ऐसा कि हमने शुरू में पड़ा double angle यह होता है फिर हम इसे square कर देते है तो यह हो जाता है आपका 4 sin square x cos square x तो यह हो जाता है आपका 8 sin square x cos square x यह हमारे पास cos 4x की value आ गई ठीक है hence proved ठीक है next question एक देख लेते है next question is cos 6x is equal to 32 cos 4 32 cos 6x minus 48 cos 4x plus 18 cos square x minus 1 हमें यह यह शो करना है cos 6x की value तो यहाँ पर multiple angle किस तरीके से helpful होंगे देखते है cos 6x है तो सबसे पहले cos 6x को देख लेते है 2 into 3x आप लिख सकते है एक तरीके से यह 2 और यह theta ठीक है cos 2 और यह 3x की value theta तो इसके हमारे पास cos 2 theta के दो formula हमने बताये थे आपको cos 2 theta होता है 2 cos square theta minus 1 भी हम use कर सकते है 2 sin square theta यह दोनों use कर सकते हैं यहाँ पर लेकिन हम cos वाला लेकर चलते हैं क्योंकि RHS में सिर्फ cos देख रहा है हमने लिख दिया 2 cos square theta minus 1 यहाँ पर लिखेंगे 2 cos square theta कितना है यहाँ कर 3x और फिर बीचे minus 1 इसे मिटाते रहूँ समझाने के लिखाता है मैंने ठीक है अब देखते है 2 cos 3x के whole square को minus 1 कर देते हैं यह cos 3x है और cos 3x का जो हमने formula पढ़ा triple angle यह वाला 4 cos q theta minus 3 cos theta ठीक है तो हमने लिख दिया 4 cos q x minus 3 cos x का whole square minus 1 अब देखें a और b बीच में क्या है minus तो a minus b के whole square को हम खोल देते हैं इसके identity होती है a square b square minus 2ab इसका हम लिखते हैं तो 16 cos 6x plus 9 cos square x minus 2 into 4 cos q x 3 cos x minus 1 multiply करेंगे 32 cos 6x 18 cos square x 48 cos 4x minus 1 यह हमारा RHS आ जाता है जो हमें लाना था ठीक है 32 cos 6x 48 cos 4x 18 cos square x यह उदर चला गया इदर आपला सकते हैं यह हमारा RHS है तो हमारे पास multiple angle किस तरीके से useful हैं आपने देखे और इसको आप असानी से question करके याद भी कर सकते हैं अगले formula की बात करते हैं trigonometry में हमारे पास trigonometry में बहुत सारे formula हैं उन सब को देखना होता है देखे sin c plus sin d इसका जो formula होता 2 sin c plus d upon 2 into cos c minus d upon 2 एक बार angle को add करके दो से divide करेंगे एक बार subtract करके और बीच में multiply का sin होता है sin c minus sin d अगर बीच में minus हो तो आप लिखेंगे 2 cos c plus d upon 2 into sin c minus d upon 2 यहां इस तरीके से होगा वैसे cos c plus cos d तो यह 2 cos c plus d upon 2 into cos c minus d upon 2 cos c minus cos d हो तो यह हो जाता minus 2 sin c plus d upon 2 into sin c minus d upon 2 अब देखते हैं इसमें question कैसे होते हैं यह 4 formula काफी useful होने वाले हैं देखते हैं जैसे कि हमारे पास question है sin x plus sin 3 x divided by cos x plus cos 3 x और इसे हमें tan 2 x proof करना है कैसे proof करें तो तो देखिए यहां पर sin c और d वाला formula आप अपलाए करेंगे यहां पर c की value x है और d की value 3 x है तो यह वाला formula यूज़ करते हैं लिखेंगे 2 sin x plus 3 x upon 2 2 sin c plus d upon 2 into cos c minus d upon 2 मैंने इस वाले formula को अपलाए कर दे है c की जगे पे x है और d की जगे पे 3 x है फिर नीचे वाले को देखते हैं cos c plus cos d यह formula 2 cos x plus 3 x upon 2 into cos x minus 3 x upon 2 जब इसे solve करेंगे 2 sin यह जुड के 4 हो गया 2 से divide किया 2 x हो गया यह cos minus का 2 x upon 2 यह नहीं minus का x cos minus x again 2 cos 2 x into cos minus x यह देख रहे हैं यह पूरी value cancel हो जाए है 2 से 2 cancel हो जाए है sin 2 x upon cos 2 x यह जो value आएगी tan 2 x हो जाएगी ठीक है तो इन 4 formula को किस तरीके से याद करना है आप देख रहे हैं इसके base पर मैंने question आपको बता दिया है आप question करेंगे सारे formula याद हो जाएंगे ठीक है एक question और देख लेते हैं question है cos 4 x plus cos 3 x plus cos 2 x divided by sin 4 x sin 3 x sin 2 x हमें लाना कितना है cos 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 3 x इतना लाना है देखें सबसे पहले हम देखेंगे बड़े वाले और छोटे वाले को एक साथ रखते हैं जैसे कि cos 4 x और cos 2 x इनको हमने साथ में रख ले है 4 x को और 2 x को साथ में रख लिया और cos 3 x को अलग कर लिया नीचे में भी वाही देखते है sin 4 x और sin 2 x को एक साथ रख लिया और यहाँ पर sin 3 x को अब इसमें formula अपलाए करते हैं cos c plus cos d का formula होते है 2 cos c plus d upon 2 4 x plus 2 x upon 2 into cos 4 x minus 2 x upon 2 फिर इस cos 3 x को लिखते हैं नीचे में फिर से यहाँ पर formula अपलाए करते है 2 sin 4 x plus 2 x upon 2 into cos 4 x minus 2 x upon 2 plus sin 3 x ठीक है? इस पूरे को मैं उपर लिख रहा हूँ अब देखिए 2 cos 4 और 2 6 upon में 2 तो 3 x हो गया 2 cos 3 x into cos x 4 में से दो गया 2 upon 2 x plus cos 3 x नीचे में भी 2 sin 3 x into cos x plus sin 3 x यहां से आप क्या करेंगे? इस पूरे टॉर्म में और इस पूरे टॉर्म में cos 3 x को कॉमन लेंगे बचेगा यहाँ 2 cos x minus plus 1 नीचे में भी आप यहाँ दो plus के हैं इन में से sin 3 x को कॉमन लेंगे sin 3 x को कॉमन लेंगे तो 2 cos x plus 1 अब यह पूरा का पूरा term यहां से cancel हो जाता है, यहां cos upon sign, cos 3x upon, यह आपका cot 3x बन जाता है, यह आरे जैसे है, ठीक है, तो ऐसे आपके simple questions होंगे, और इसको आप याद रखेंगे. झाउ झाई्धिया याण में kवर रखेंगे, या झाउ प्रॉप नादा आपके लता है, यह झाद रखेंगे, यह रखेंगे, यहा पूरा यादा है, यहाद रखेंगे. झाल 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 झाल